kaju का बिज़नेस एक ऐसा बिज़नेस है जो 12 महीने चलता है। इसी के साथ दोस्तों आप काजू का बिज़नेस एक हजार रुपए लगा के भी शुरू कर सकते हो और एक करोड़ तक काजू के बिज़नेस में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप काजू का होलसेल का बिज़नेस शुरू कर सकते हो। अगर आप काजू का बिज़नेस शुरू करते हो तो आपको काजू कहां से सस्ते से सस्ता मिलेगा। इसी के साथ मैं बताऊंगा कि काजू के बिज़नेस को शुरू करने के लिए कितनी पूंजी की आवश्यकता होती है और इस बिज़नेस में कम से कम कितना इन्वेस्टमेंट चाहिए होता है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देखिए, काजू का जो बिज़नेस है वो आप मुख्यतः होलसेल का बिज़नेस दो तरीके से कर सकते हो। जो पहला तरीका होता है वो होता है ट्रेडिंग का। TradingBusiness दोस्तों आ, सभी जानते होंगे कि एक जगह से आपने परचेज किया और दूसरी जगह आप सेल कर दिया, ना आपने कोई प्रोडक्ट बनाया है ना मैन्युफैक्चर किया है। डायरेक्टली आप जो manufacturer है या किसान है वहां से या processing unit है वहां से आपने प्रोडक्ट खरीदा और डायरेक्टली market में बेच दिया। दूसरा जो तरीका है वो है काजू का processing unit लगा के। दोस्तों आ, काफी लोग नहीं जानते होंगे, काजू जो है आ, पेड़ों पे लगता है, वहीं काजू को प्रोसेस किया जाता है। देख रहे होंगे आप सामने एक मशीन है, ये एक ऐसी मशीन होती है जिसमें जो काजू होता है, काजू क्या होता है, जब आ, काजू की जब खेती होती है तो इस टाइप से हार्ड काजू मिलता है। उस हार्ड काजू को तोड़ के फिर का, काजू को कंप्लीटली प्रोसेस किया जाता है इस मशीन के द्वारा और उसके बाद जो होता है वो अपने तक प्रोसेस किया हुआ काजू मिलता है। इसी बीच कई बार आपने देखा होगा कि market में काजू की टुकड़ी भी बिकती है, मतलब छोटे-छोटे टूटे हुए काजू, काजू के जो टुकड़े हैं वो भी सेल आउट किए जाते हैं। वो इसी वजह से होता है कि वो अलग कर दिया जाता है और पूरे फ्रेश काजू है वो अलग rate में बिकते हैं। तो दोस्तों आप ये जो मशीन है इसका प्लांट भी लगा के, processing unit भी लगा के डायरेक्टली किसानों से काजू खरीदा, इसमें प्रोसेस किया और फिर भी market में सेल कर सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं तीसरे पॉइंट की। तीसरा जो होता है वो होता है इंपोर्ट का बिज़नेस। इंपोर्ट का काजू का बहुत सी जगह है, जैसे गुजरात हो गया, गुजरात में अहमदाबाद, सूरत, राजस्थान में जयपुर, यहाँ पे काफी काजू के बड़े-बड़े processing unit है। वहां पे लोग साउथ अफ्रीका हो गया, वियतनाम हो गया, यहाँ से डायरेक्टली काजू लाते हैं और यहाँ पे प्रोसेस करते हैं और उसके बाद market में सप्लाई कर देते हैं। तो आप काजू का इंपोर्ट का बिज़नेस भी कर सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि अगर आप अच्छा मुनाफा कमाना चाहते हो काजू के बिज़नेस में तो वो आप कैसे कमा सकते हैं। देखिए, अगर आप अच्छा मुनाफा कमाना चाहते हैं तो डायरेक्टली जो छोटे-छोटे पोर्टल है या जो बड़े पोर्टल है, जैसे बिग बास्केट हो गया, अमेज़न पेंट्री हो गया, जियो मार्ट हो गया, इंडिया मार्ट हो गया, ऐसी ई कॉमर्स साइट पे एक एक किलो, दो दो किलो, पांच पांच किलो की पैकेट बना के सेल करेंगे तो आपको ज्यादा मुनाफा मिलेगा। अगर आप रिटेलर्स को देंगे या होलसेलर को देंगे या थोक में माल बेचेंगे तो उतना मुनाफा आपको नहीं मिलता है, क्योंकि आगे भी जाके जो होलसेलर होता है या जो रिटेलर होता है वो अपना मुनाफा जोड़ता है। इन जो ये पोर्टल है उस पर आप डायरेक्टली सेल आउट कर सकते हैं। इसी के साथ आपको अगर आप ये बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो मेरी राय आपको पर्सनली रहेगी कि खुद की ब्रांड बनाइए, एक ब्रांड नेम सोचिए और उसी की पैकिंग बनवाइए अच्छी से अच्छी, और उस ब्रांड नेम को हिट कीजिए, ताकि आप फ्यूचर में अगर ये आपका प्रोडक्ट चल जाता है तो बादाम हो गया, किशमिश हो गया, और भी जो आइटम होते हैं, अंजीर हो गया या फिर पिस्ता हो गया, इस ब्रांड के नाम से बिकने लगेगा। और market में एक बार ब्रांड छा जाता है तो उम्र भर आपका वो लॉयल्टी मिलती रहती है। इसी के साथ दोस्तों छोटी पैकिंग का भी बिजनेस कर सकते हो, जैसे मैंने शुरुआत में बताया था कि एक हजार के इन्वेस्टमेंट में भी कर सकते हो। आपने दो किलो पांच किलो काजू खरीदा और उसकी छोटी छोटी पैकेट बनाई, दस रुपए की, बीस रुपए की, तीस रुपए की, और रिटेलर्स को भेज दी, और रिटेलर्स के, आ, के यहाँ सस्ते आ, आराम से दस रुपए की, बीस रुपए की पैकेट इजीली बिक जाती है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं आप सस्ता कहाँ से खरीद सकते हैं। देखिए कंट्री में आ, अगर कंट्री बताऊं मैं सस्ता खरीदने के लिए तो साउथ अफ्रीका हो गई, वियतनाम हो गई। अगर अपन इंडिया की बात करें तो इंडिया में सबसे ज्यादा जो आ, काजू होता है वो होता है केरल में, उसके बाद महाराष्ट्र में, गोवा में, कर्नाटक में, तमिलनाडु में। यहां से आप सस्ते से सस्ता काजू खरीद सकते हैं, और आंध्र प्रदेश में। दोस्तों अगर आप जैसे अगर आप राजस्थान से हैं तो मेरी आपको राय रहेगी कि राजस्थान के पास में जो भी स्टेट इनमें से है वो पड़ता है, वहां से आप प्रोडक्ट खरीदे। वहीं अगर आप जैसे गोवा के पास में है तो आप गोवा से खरीदिए, कर्नाटक के पास में है तो कर्नाटक से खरीदिए, क्योंकि आपका जो ट्रांसपोर्टेशन का चार्ज है वो आपको बच जाएगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं इन्वेस्टमेंट की। तो अगर आप ये बिजनेस शुरू करना चाहते हो तो सबसे पहले आपको एक market में शॉप होना जरूरी है। अगर शॉप, शॉप आपकी होगी, दुकान आपकी market में होगी तो आसानी से आप market में सप्लाई कर पाएंगे और लोगों को पता चल पाएगा कि आपके पास प्रोडक्ट क्या है। दुकान नहीं होगी, अगर घर में आप सोना भी बेचते होंगे तो लोगों तक यह बात नहीं पहुंचेगी। इसी के साथ दोस्तों आपको जीएसटी नंबर लेना अनिवार्य है, और अगर फूड का काम है तो फूड के काम में हमेशा F S S A I licence जरूर लेना चाहिए। इसी के साथ दोस्तों पैकिंग मटेरियल की जरूरत होती है, जो पाउच वगैरह होते हैं, जैसे आपने, आप एक किलो की पैकिंग करना चाहते हैं तो इस तरीके का आपको पैकिंग मटेरियल भी खरीदना होता है। इसी के साथ कम से कम आपको एक स्टाफ रखना होता है जो मार्केटिंग भी आपकी संभाल ले, सेल्स भी आपका संभाल ले। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि इस बिजनेस में प्रॉफिट मार्जिन कितना रहता है। देखिए प्रॉफिट मार्जिन का इस बिजनेस का ऐसा है कि प्रॉफिट मार्जिन आप 10% से लेके 50% तक कमा सकते हैं, बशर्ते आपकी परचेज जो है, आपकी खरीदारी पे डिपेंड करता है पूरा का पूरा। अगर आप महंगा खरीद के लाएंगे तो आप उतना प्रॉफिट नहीं कमा पाएंगे। अगर आप जैसे केरल है, गोवा है, वहां से डायरेक्टली खरीदते हैं और वहां के डायरेक्टली किसानों से खरीदते हैं तो आप अच्छा खासा मुनाफा कमा पाएंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आप कुछ जानना चाहते हैं काजू के बिजनेस में या आपको समझ नहीं आ रहा है, डायरेक्टली रिटेलर का नंबर चाहते हैं तो मुझे कमेंट कीजिए ताकि मैं अगले वीडियो में आपको रिटेलर के कम, रिटेलर के कॉन्टैक्ट डिटेल दे पाऊं। धन्यवाद।